सो गाइज़ आज भी अपने India में कुछ दोस्तों को PhonePe यूज़ करना नहीं आता है। तो गाइज़ इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप लोग PhonePe को यूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। गाइज़ आप लोगों को इस वीडियो में सारे चीज़ें मैंने step-by-step बताऊंगा। जैसे कि गाइज़ आप लोगों को फर्स्ट टाइम किस तरह से PhonePe में अकाउंट बनाना होगा, अकाउंट बनाने के बाद किस तरह से आपको बैंक लिंक करनी होगी, upi pin किस तरह से सेट करना होगा, wallet, KYC, mobile recharge, money transfer, bill payment, a to Z मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में कवर की हैं। और गाइस अच्छी बात यह है आप लोग PhonePe से पैसे भी कमा सकते हैं। और गाइस मैंने यहाँ तक कि ये भी बताया है गाइस जैसे कि आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो किस तरह से आप लोग PhonePe को यूज करेंगे। सो गाइस सबसे पहला स्टेप ये है कि गाइस आप लोगों को जो वीडियो देख रहे हैं आप, वहाँ पर आपको एरो पे क्लिक करना है और आप लोग लिंक पे क्लिक करके सीधे आप लोग Phonepe app को download Install कर लीजिएगा।
इसको Install करने के बाद सिंपल इसको ओपन करना है। जब आप लोग इसको फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह से आ जाता है। जो भी डिवाइस में नंबर होंगे ये दिखाता है। जो भी बैंक में लिंक है यहाँ पर आप नन ऑफ the app पर क्लिक करके वो नंबर आप लोग यहाँ पर एंटर करेंगे जो लिंक है बैंक में। Then उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको ओटीपी आएगा इस नंबर पर। यहाँ पर ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाता है और आपको कुछ सेकंड का वेट करना है। यहाँ पे आपको परमिशन देनी होगी अलाउ पे क्लिक करके और उसके बाद गाइज आप लोगों को बैंक लिंक करनी होगी, ऐड करनी होगी। उसके बाद ही हम यहाँ पर सारी चीज़ें कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको ऐड bank account पे क्लिक करना है। आप जैसे ही आप लिंक क्लिक करते हैं तो लिंक करने के लिए आ जाता है। यहाँ पे अपनी बैंक को सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर पॉपुलर बैंक आ जाती है, नीचे से भी ले सकते हैं जो भी आपकी बैंक है। सेलेक्ट करने के बाद अपना सिम सेलेक्ट करेंगे, then आपको कंटिन्यू करना है, कुछ सेकंड का वेट करेंगे। उसके बाद गाइज आपकी ये बैंक को फाइंड करता है तो यहाँ पे आपको सक्सेसफुली फाइंड हो जाती है। उसके बाद आपको upi ID बनाने के लिए आ जाता है तो एडिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोग एक यूनिक सा नाम एंटर करेंगे जो पहले से नहीं होना चाहिए। Then आपको सेव पे क्लिक कर देना है। अब ये upi ID के बारे में बाद में बात करेंगे। Then आपको यहाँ पे प्रोसीड टू ऐड पे क्लिक करना है। सक्सेसफुली आपकी upi ID बन जाती है। अब बात आती है upi pin की गाइस, तो यहाँ पे आप सेट पे क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने पहले से Phonepe को यूज किया है या आप लोगों ने पहले से कहीं आप लोगों ने upi को बनाया है, लाइक जैसे कि आप लोगों को पेटीएम में या गूगल पे में बनाया होगा, तो ये वहाँ से डिटेक्ट कर लेता है।
अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आते हैं तो यहाँ पे सेट पे क्लिक करेंगे। प्रोसेस बिल्कुल सेम है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिएगा। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एटीएम कार्ड का जो 6 डिजिट होती है लास्ट की वो एंटर करेंगे। Then आपको यहाँ पे मंथ ईयर एंटर करनी होगी जो एटीएम कार्ड पर लिखा होता है और then आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। यहाँ पे ओटीपी आता है तो यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगा। Then आपको राइट के निशान पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को ये आपका जो एटीएम कार्ड का पिन है ये भी पूछ सकता है या आपको नहीं भी पूछ सकता है। तो यहाँ पे आप लोगों को 4 डिजिट का upi pin बनाना है अपने अकॉर्डिंग जो भी आप बनाना चाहते हैं। ये 6 नंबर का भी आ सकता है और 4 नंबर का भी आ सकता है। एक बार एंटर करेंगे then उसके बाद कंफर्म करना होता है गाइस। उसके बाद राइट के निशान पे क्लिक करेंगे और सक्सेसफुली आपकी upi ID और upi pin आपका सेट हो जाता है। उसके बाद गाइस आप लोग यहाँ पर कुछ इस तरह से आएगा तो आप लोग एक्टिवेट now पे क्लिक कर लीजिएगा। कुछ सेकंड का वेट करेंगे और आपकी upi ID यहाँ पर वेरीफाई हो जाती है।
उसके बाद आप लोगों को वॉलेट यूज़ करना है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है PhonePe wallet का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और activate वॉलेट पे क्लिक करना होता है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग को लिमिट मिल जाती है दस हज़ार रुपये। और अगर आप लोग वॉलेट के बारे में और जानना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को कंप्लीट के वाई सी पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे आपको क्लिक कीजिएगा और उसके बाद आप लोग पैन कार्ड, आधार कार्ड जो भी लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। चेंज पे क्लिक करके गाइस यहाँ पर आ जाता है। जो भी डॉक्यूमेंट लेंगे आपका नंबर और उसका होल्डर का नेम, देन सबमिट, आपकी के वाई सी हो जाएगी। उसके बाद यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पे ऑप्शन के बारे में। यहाँ पे क्यू आर कोड का ऑप्शन मिल जाता है, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं इससे, जैसे कि आप लोग जानते भी होंगे। जैसे कि शॉप पे, रेस्टोरेंट पे, दुकान पे रखे रहते हैं क्यू आर कोड, किसी के भी क्यू आर कोड पे आप लोग यहाँ पर स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्यू आर कोड लिया गूगल पे का और यहाँ पे मैंने स्कैन किया और आप लोग कुछ इस तरह से आ जाएगा। स्कैन करने के बाद अमाउंट एंटर कर देंगे जितनी भी आपको करनी है। देन आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है, देन आपको पे पे क्लिक कर देना है, यूपीआई पिन अपना यहाँ पे एंटर करना है जो हमने बनाया था पीछे गाइस। तो यूपीआई की बात तो ये हो गई गाइस। यहाँ पे आप लोग यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर आप लोग मोबाइल नंबर पे करना चाहते हैं या बैंक में या यूपीआई से, तो यहाँ पे आपको ट्रांसफ़र मनी का ऑप्शन मिलता है नीचे आके मनी ट्रांसफ़र का। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कर सकते हैं जिसके भी आप लोग करना चाहते हैं, या आप लोग कॉन्टैक्ट पे भी कर सकते हैं, या आप लोग न्यू नंबर भी ले सकते हैं ऑप्शन पे क्लिक करके। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैंने पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर रखे हैं न्यू नंबर पे, और आप लोग अपने कॉन्टैक्ट पे भी करेंगे। तो जैसे ही आप लोग फर्स्ट टाइम आते हैं तो यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करनी होगी एक रुपया दस सौ, और जिसके भी करेंगे यहाँ पे उसका नाम आ जाता है, अमाउंट आ जाएगी। और यहाँ पे आपको सिंपल पे पे क्लिक करना होगा। अपना यूपीआई पिन एंटर करने के बाद राइट के निशान पे क्लिक करने के बाद ट्रांसफ़र कर सकते हैं सक्सेसफुली किसी के भी कॉन्टैक्ट नंबर पर। उसके बाद गाइस अगर आप लोग बैंक में करना चाहते हैं तो बैंक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहले बैंक का ऑप्शन मिलेगा, यूपीआई आईडी का और यूपीआई नंबर का। तो यहाँ पे आपको बैंक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऐड बेनिफिशियरी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जिसके भी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं बैंक में उसका यहाँ पे बैंक लेंगे, अकाउंट नंबर डाल देंगे और आईएफएससी कोड डाल देंगे। देन नेक्स्ट पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पर पे कर सकते हैं अमाउंट डालने के बाद। सबकी प्रोसेस बिल्कुल गाइस सेम है। यहाँ पे ऐड यूपीआई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो भी यूपीआई आईडी थी हमने बनाई थी गाइस, किसी की भी यूपीआई आईडी पे पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं यहाँ पे वेरीफाई करने के बाद जो हमने यूपीआई आईडी बनाई थी। किसी किसी की नंबर से भी होती है तो यहाँ पे आप नंबर वाली भी ऐड कर सकते हैं वेरीफाई करने के बाद गाइस। उसके बाद मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सबकी प्रोसेस सेम है, बैंक में करेंगे तो ऐसे ही होगा। उसके बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है टू सेल्फ का, मतलब कि जैसे कि गाइस आपने इस नंबर से जो PhonePe से अकाउंट बनाया है उस नंबर पे आप लोगों ने दूसरी बैंक को ऐड किया है तो यहाँ पे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये ऑप्शन आपके लिए है, आप लोग अपनी बैंक को ऐड करेंगे दूसरी बैंक को और यहाँ से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
और आप लोग यहाँ से बैलेंस भी चेक कर सकते हैं जब बैलेंस चेक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। तो यहाँ पे अपनी बैंक पे क्लिक करेंगे गाइस, यहाँ पे यूपीआई एंटर कर देंगे और यहाँ पे कुछ सेकंड का वेट करेंगे, यहाँ पे आपकी बैलेंस आ जाता है। उसके बाद यूपीआई आईडी आपकी दिख जाती है और आप लोग यहाँ पे mobile recharge कर सकते हैं, डीटीएच recharge, इलेक्ट्रिसिटी बिल, यहाँ पे पे बिल्स के ऑप्शन पे आके यहाँ पे आप mobile recharge वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिएगा जिसमें आप लोग करना चाहते हैं, या आप लोग अपने कॉन्टैक्ट पे भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मेरा नया नंबर है और यहाँ पे आपके पॉपुलर प्लान आ जाते हैं, अपने अकॉर्डिंग में यहाँ पे अमाउंट डालकर रिचार्ज कर सकते हैं। जैसे कि मैं रैंडमली यहाँ पे किसी पे भी क्लिक कर लेता हूँ आप लोगों को समझाने के लिए, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर प्लान्स आ जाते हैं। देन आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। अब आपके यहाँ पर टोटल अमाउंट आ जाती है रिचार्ज के अमाउंट, और ये फ़ी भी लेता है। और अगर आप लोग वॉलेट यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया था एक्टिवेट कर लिया है, और बाकी पेमेंट आपकी कुछ इस तरह से कटेगी। पे पे क्लिक करके आप लोग यूपीआई पिन एंटर करके रिचार्ज कर सकते हैं। वॉलेट से करेंगे तो यूपीआई पिन आपका नहीं लगेगा गाइस। उसके बाद गाइस आप लोग डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का, और भी कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ऑप्शन सिंपल उसका कंज्यूमर नंबर डाल के या नंबर डाल के कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी मैंने क्लिक किया, अपनी स्टेट सेलेक्ट करेंगे, कंज्यूमर नंबर डाल देंगे और सीधे आप लोग पे कर सकते हैं। और भी कई सारे ढेरों इसमें आपको ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि फास्टैग का रिचार्ज कर सकते हैं, केबल का हो गया, बुक कर सकते हैं, अपना सिलेंडर, पाइप की गैस हो गई, वाटर का बिल पे कर सकते हैं। कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं गाइस यहाँ पे आप लोग, और यहाँ से आप लोग ऑर्डर भी कर सकते हैं कई सारी चीज़ें। अब बात करते हैं रिवॉर्ड की। यहाँ पे आपको रिवॉर्ड पे क्या सीन होता है गाइस, रिवॉर्ड में क्या होता है, यहाँ पे जैसी आप रिवॉर्ड में आते हैं तो ये लेंस कार्ट का है। जैसे ही आप लोग इनकी स्टोर पर जाते हैं तो उनसे आप लोग यहाँ पर दिखा के उनसे कैशबैक ले सकते हैं रिवॉर्ड में। और अगर आप लोग पैसे कमाना चाहते हैं तो रेफर एंड गेट हंड्रेड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से अगर आप लोग इस लिंक को, को शेयर कर देते हैं अपने फ्रेंड को, उसने फ़ोन पे यूज़ नहीं किया और फर्स्ट टाइम अकाउंट बनाएगा तो आप लोगों को यहाँ पर पैसे मिल जाते हैं। जितना भी आपका ऑफर होगा हंड्रेड या दो सौ का या डेढ़ सौ का, वो आपके फ़ोन पे वॉलेट में ऐड होते रहते हैं। अब बात करते हैं गाइस हिस्ट्री की। जैसे कि आप लोग होम पेज में आते हैं तो लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है हिस्ट्री का, तो यहाँ पे आप लोग जो भी डेबिट क्रेडिट करेंगे तो यहाँ पे आपका दिख जाता है। और उसके बाद गाइस अगर आप लोग अपनी डिटेल देखना चाहते हैं, अपना क्यूआर कोड, तो अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपकी बैंक, वॉलेट और क्यूआर कोड का ऑप्शन आ जाता है। इस क्यूआर कोड को दिखा के डाउनलोड करके या शेयर करके अपनी पेमेंट को मंगा सकते हैं। और नीचे आप लोगों को यूपीआई आईडी का भी आ जाता है।
तो यार अब बात कर लेते हैं, जैसे कि आपके पास bank account नहीं है तो सिंपल गाइस आप लोगों को अकाउंट ओपन कर लेना है ऑनलाइन। मैंने ऑलरेडी 3 से 4 वीडियो बना रखी हैं, आप लोग आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। इधर उस अकाउंट की डिटेल डालकर आप लोग फ़ोन पे को यूज कर सकते हैं 100%।